अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दोस्तों आज की यह वीडियो उन लोगों के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो लोग नए हैं और सऊदी अरब आना चाहते हैं, या फिर वो लोग जो लोग अभी इंडिया में वैक्सीन ले चुके हैं लेकिन अभी भी उन्होंने वैक्सीन सऊदी अरब के मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के पोर्टल पे अपलोड नहीं की है। तो दोस्तों क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप इंडिया की जो वैक्सीन है उसको सऊदी अरब के मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के पोर्टल पर कैसे अपलोड करेंगे, जिससे कि आपके पास एक कोई प्रूफ हो जाए कि हाँ आपने वैक्सीन ली है। क्योंकि आपको जाहिर सी बात है, आपको मालूम भी होगा कि इंडिया का जो वैक्सीन का सर्टिफिकेट है वो सऊदी अरब में मान्य नहीं रखता है। तो यहाँ पर दोस्तों कुछ लोगों के मन में ये सवाल जरूर होगा कि भाई अब तवक्कलना तो सऊदी अरब में काम है नहीं तवक्कलना का, तो यहाँ पर वैक्सीन को अपलोड करने की जरूरत क्या है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अगर आपके पास कॉमन सेंस है तो आप खुद सोचिए कि अगर आपने वैक्सीन का एक या दो डोज इंडिया में लिया है तो जब आप सऊदी अरब में आएंगे और आपको तीसरा डोज लेना रहेगा या फिर चौथा बूस्टर डोज लेना रहेगा तो आपके पास क्या प्रूफ है कि आपने वैक्सीन के दो डोज पहले ले चुके हैं। हालांकि आपके पास इंडिया का सर्टिफिकेट होगा, लेकिन जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि इंडिया का सर्टिफिकेट यहाँ पे माना नहीं जाता है। इसलिए दोस्तों अगर आपने एक ही डोज इंडिया में लिया या फिर दोनों डोज इंडिया में लिए हैं, फिर भी आपको बहुत जरूरी है कि आप अपना जो वैक्सीन का सर्टिफिकेट है वो सऊदी अरब के मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के पोर्टल पर अपलोड करके उसका अप्रूवल ले लें। इसके बाद दोस्तों सवाल आ जाता है कि इसको अपलोड करके अप्रूवल लेने में कितना टाइम लगता है। तो मैं आपको बता दूं इसको अपलोड करने में पाँच मिनट लगेंगे, जो कि मैं आपको अभी लाइव करके दिखाने वाला हूं। लेकिन अगर आप इसके अप्रूवल की बात करें तो पाँच से छः दिन के अंदर इसका अप्रूवल मिल जाता है। लेकिन ज़्यादातर केसेस में क्या होता है कि ये तीन दिन के अंदर ही अप्रूव हो जाता है। तो इस पूरी प्रोसेस को स्टेप बाय स्टेप समझने के लिए चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर। लेकिन इससे पहले कुछ लोग मेरा नाम जानना चाहते हैं तो मेरा नाम शमशाद अली है। दोस्तों इस प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए जरूरी नहीं कि आपके पास एक लैपटॉप होना ही चाहिए, आप इसको मोबाइल फोन के थ्रू भी कर सकते हैं। सिंपली आप अपने क्रोम ब्राउजर में जाइए और वहां पर जाके इस थ्री डॉट पे क्लिक कीजिए। इन थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक डेस्कटॉप साइट का ऑप्शन आ जाता है। इस पर आपको इसको एक्टिवेट कर लेना है। जब आप इसको एक्टिवेट कर लेंगे तो आपकी डिस्प्ले है वो सिंपली एक लैपटॉप के जैसा ही काम करने लगेगी। उसके बाद आप इसको यूज कर सकते हैं। चलिए चलते सीधा कंप्यूटर स्क्रीन पर।
तो सबसे पहले आपको दोस्तों आपका कंप्यूटर का क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है अगर आप कंप्यूटर यूज कर रहे हैं। उसके बाद गूगल के सर्च बार में यहाँ पर आपको टाइप करना है अपलोड वैक्सीन सर्टिफिकेट। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा, यहाँ पर पहले मैंने सर्च कर रखा है तो ये ऑप्शन मेरे सामने आ रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर सबसे पहले e services request for vaccine approval in the kingdom, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे थोड़ा सा टाइम लेगा, उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ चुका है। सऊदी अरब की मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो है। उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर to start the services click here पे आपको क्लिक करना है इस वाले ऑप्शन पे। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप एक नए पेज पे रिडायरेक्ट कर दिए जाएंगे इस वेबसाइट की तरफ से, जो कि कुछ ऐसा पेज आपको देखने में मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर जो आप इन्फॉर्मेशन पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर लिखा हुआ है कि ये पाँच बिजनेस डेज ले सकता है अप्रूवल होने में। तो सिंपली यहाँ पे आपको इसको पढ़ लेना है। और यहाँ पर भी जो वैक्सीन्स हैं अप्रूवल के लिए उनके नाम दिए गए हैं, अगर आप देखना चाहें तो आप इनको पढ़ सकते हैं, अन्यथा अगर आप ना पढ़ें कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि आजकल तो सभी वैक्सीन का अप्रूवल मिला हुआ है। उसके बाद इस वाले बॉक्स पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट वन के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आप एक नए पेज पे रिडायरेक्ट होकर आ गए हैं। सिंपली यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर अप्लीकांट लिखा हुआ है। यहाँ पर सिंपली चूज़ पे जब आप क्लिक करेंगे तो अगर आप एक इकामा होल्डर हैं तो आपको रेजिडेंट पे करना है, अगर आप एक विजिटर हैं तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अन्यथा मैं एक रेजिडेंट का कर रहा हूँ, यानी कि एक इकामा होल्डर कर, कर रहा हूँ, तो रेजिडेंट पे क्लिक करके नेक्स्ट वन पे आपको क्लिक करना है, क्योंकि आपके पास एक इकामा है। उसके बाद आप एक दूसरे पेज पे रिडायरेक्ट कर दिए जाएंगे, इस वाले पेज पे। सिंपली यहाँ पर जो आपको लिखा हुआ दिख रहा है रेजिडेंसी नंबर, इस वाले बॉक्स में आपको आपका इकामा नंबर फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर जो एक्सपायरी डेट वाला ऑप्शन, ये वाला दूसरा वाला दिख रहा है, इसमें आपको इकामा की एक्सपायरी डेट फिलअप करनी है, जो कि हिजरी यानी कि अरबिक में होनी चाहिए। चलिए मैं ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पर फिलअप कर लेता हूँ। ये सारी इन्फॉर्मेशन फिलअप करने के बाद आपको इस वाले नेक्स्ट वन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जब इस पे आप क्लिक करेंगे तो आपकी जो भी इन्फॉर्मेशन है आपके इकामा के रिलेटेड, आपका नाम, आपके फादर का नाम और आपका पासपोर्ट नंबर, हर एक चीज़ यहाँ पर आ चुकी है। सिंपली आपको यहाँ पर जो चाहे आपको पढ़ लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे चले आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं। पहले वाले कॉलम में आपको आपका ईमेल आईडी, जो मैं टाइप कर रहा हूँ, इसमें ईमेल आईडी डालना है। इसके साथ साथ यहाँ पर जो दूसरा कॉलम आपको देखने को मिल रहा है, ये वाला कॉलम, इसमें आपको इसी ईमेल आईडी को रिपीट करके एक बार कंफर्म कर देना है कि हाँ आपकी ईमेल आईडी सही है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर इसके बाद जब नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक मोबाइल नंबर फिलअप करने का ऑप्शन मिल जाता है, इसके नीचे वाला। आपको ध्यान रखना है कि इसमें जब आप कोई भी मोबाइल नंबर फिल करेंगे तो इसको आप ज़ीरो के साथ ना फिल करें, सिंपली ज़ीरो को हटा के फाइव से नंबर आपको फिलअप कर देना है। मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, अगर आप ज़ीरो से फिलअप करेंगे तो ये गलत हो जाएगा। सिंपली यहाँ पर आपको इसको फिल करके यहाँ पर नेक्स्ट वन पे क्लिक करना। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, जैसा कि ये बता रहा है कि मोबाइल नंबर इनकरेक्ट, तो आपको यहाँ पर ज़ीरो नहीं लगाना है। तो मैं इस ज़ीरो को इरेज कर देता हूँ यहाँ से। अब ज़ीरो को हटाने के बाद मैंने नंबर फिलअप किया, उसके बाद नेक्स्ट वन पे क्लिक जब किया तो यहाँ पर मेरे सामने एक ऐसा कॉलम आ चुका है। तो जो मोबाइल नंबर अभी मैंने एंटर किया है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया गया है, प्लस सेम ओटीपी आपके ईमेल एड्रेस पे भी सेंड किया गया है जो आपने अभी एंटर किया। तो चाहे आप मोबाइल नंबर वाला डाल दें, चाहे आप ईमेल आईडी वाला डाल दें, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके बाद आपकी बेसिक इन्फॉर्मेशन वाला पेज दोबारा आपके सामने आ चुका है। उसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे चले आना है तो यहाँ पर आपको मिल जाता है वैक्सीन इन्फॉर्मेशन वाला पेज। इसमें आपको तीन डोज लिखे दिख रहे हैं, तो आपने जो भी डोज लिया है उस डोज की डेट को यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है, प्लस जो वैक्सीन आपने ली है उस वैक्सीन का नाम भी यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो मेरी वैक्सीन जो है वो जॉनसन एंड जॉनसन है, तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा। उसके बाद में यहाँ पर जितनी भी वैक्सीन है उनके नाम आ चुके हैं। सिंपली यहाँ पर मैं अपनी वाली वैक्सीन को सेलेक्ट कर लूँगा।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो मैंने वैक्सीन की डेट, किस डेट को मैंने वैक्सीन ली थी उस डेट को यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा नीचे चले आना है। यहाँ पर आपको लिखा हुआ दिख रहा है कि आप जो भी पीडीएफ फाइल अपलोड करेंगे वो सिर्फ और सिर्फ एक एमबी की होनी चाहिए, उससे ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको पासपोर्ट, उसके बाद वैक्सीन का सर्टिफिकेट, उसके बाद आपका इकामा आईडी यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा। चलिए मैं अपनी जो भी डॉक्यूमेंट है अपने कंप्यूटर से सेलेक्ट करके अपलोड करके दिखा देता हूँ। तो जैसा कि आप दोस्तों देख पा रहे हैं यहाँ पर मैंने तीनों फाइल को सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पर ऑर्डर प्रोसेसिंग पे आपको क्लिक कर देना है। ध्यान रखिए आपको पहले इस वाले बॉक्स पे क्लिक करना, उसके बाद ऑर्डर प्रोसेसिंग पे क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे ये थोड़ा सा टाइम लेगा, उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है कि जैसा कि आप देख पा रहे हैं, dear we would like to inform you that your request for approval, यानी कि यहाँ पर लिखा हुआ कि आपकी रिक्वेस्ट हमारे पास पहुँच गई है। ये पाँच वर्किंग डेज में आपको अप्रूवल के साथ मिल जाएगी। अगर आपका अप्रूव नहीं होता है तो यहाँ पर आपको डिक्लाइन कर दी जाएगी और आपको दोबारा से अपलोड करने का चांस दिया जाएगा। लेकिन आप थोड़ी सावधानी बरतना कि इसको गलत इन्फॉर्मेशन फिलअप ना करना, वरना बाद में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है।
I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए, क्योंकि ऐसे यूजफुल वीडियोज यहाँ पर आपको मिलती रहती हैं। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट का सेक्शन खुला हुआ है।